आज के इस वीडियो में सिंपल Kurti cutting का परफेक्ट तरीका बताया है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, फ्रंट में कोई सलवट नहीं है, आगे का गला बहुत ही सुंदर तरीके से बैठा है, पीछे के गले में भी कोई सलवट नहीं है। और ऐसा अगर परफेक्ट फिटिंग पाना हो तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो में बॉडी के ऊपर मेजरमेंट लेने से Chart तक मैंने सब कुछ बताया है, ताकि आप किसी भी साइज के लिए kurti cutting कर सको। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्ते, मैं उज्ज्वला पाटिल, CREATIVE FASHION में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
तो सबसे पहले देखेंगे कि हमें कुर्ती के लिए कपड़ा कितना लगेगा। तो जितनी भी आपकी कुर्ती की तैयार लंबाई है उसका डबल करके उसमें फाइव इंचेस मिला दीजिएगा। जैसे कि मेरी फोर्टी फाइव इंचेस है, उसका डबल हो गया ninety inches plus five inches ninety five inches, मतलब लगभग मैंने यहाँ पर ढाई मीटर कपड़ा लिया है। कपड़ा हमारा लंबाई में फोल्ड है, ये इसकी लंबाई है और ये इसकी चौड़ाई यानी पन्ने वाली साइड है, जो नॉर्मली पन्ना रहता है फोर्टी टू या फोर्टी फोर इंचेस। तो पन्ने में हम सारे कुर्ती के नाप डालते हैं जो भी होते हैं, चेस्ट, वेस्ट, फुल बस्ट। अब चौड़ाई में ही क्यों, तो चौड़ाई में अगर आप देखोगे तो कपड़े में खिंचाव रहता है, जिससे हमारी जो फिटिंग होती है यानी कि बॉडी मूवमेंट होती है वो बिल्कुल कंफर्टेबल रहती है, तो इसलिए हम चौड़ाई में नाप डालते हैं। और अगर आप लंबाई में देखो तो लंबाई में कपड़े का खिंचाव नहीं रहता, इसीलिए कुर्ती की लंबाई हम ऐसे डालते हैं। कुर्ती को कितना चौड़ा कपड़ा चाहिए वो देखेंगे। यहाँ पर मेरा हिप साइज 40 इंच है, चौथा भाग हुआ 10 इंच, उसमें 2 इंच एक्स्ट्रा लेके 12 इंच पर मैंने टेप को पकड़ा है। आपको भी आपके साइज अनुसार ऐसे ही पकड़ना है और 12-12 इंच पर मैंने मार्क किया है। अब ये जो दो पॉइंट्स मैंने लगाए हैं इसके ऊपर कपड़े को इस तरह से पकड़ना है, फोल्ड करना है और इस तरह से रख देना है। तो ये मिल गया हमारा जितना हमें चौड़ाई की जरूरत है उतना कपड़ा। अब हम यहाँ पर लंबाई का नाप डालेंगे। तो जो खुली वाली साइड है वहां से मैंने शुरू किया है, डेढ़ इंच पर पहले मैंने मार्क किया है, जो कि नीचे की तरफ बॉटम यानी मोरी फोल्ड करने को लगेगा। अब उस लाइन के ऊपर टेप को रखना है और ऊपर की तरफ देखिए आपकी कुर्ती की तैयार लंबाई, जैसे कि मेरी 45 इंचेस है तो मैंने उतने पर मार्क किया और लाइन बना दी। और उसके ऊपर हम एक इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखेंगे, ठीक। तो यहाँ पर मैं एक इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ और इसे मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया। अब जितनी हमें ज़रूरत थी उतना हमने मार्किंग कर दिया है और जो एक्स्ट्रा का कपड़ा है उसे हम कट करके साइड में कर देंगे। तो ये साइड में कपड़ा निकल गया, अब ऊपर का भी निकाल देंगे। तो ये भी हमारा बचा हुआ कपड़ा है जो ऐसा अखंड निकलता है। यहाँ पर हम स्ट्रेट कुर्ती बना रहे हैं तो उस हिसाब से कपड़े का कटिंग हो चुका है और जो ये कपड़ा बचता है साइड में उसमें हम स्लीव्स कटिंग करेंगे। तो ये देखिए इस तरफ खिंचाव है तो यहाँ पर स्लीव्स की चौड़ाई निकलेगी और यहाँ पर लंबाई। तो इसको मैं साइड में रख देती हूँ।
अब ये जो कपड़ा है यहाँ पर मैं इसको रख दूंगी और इसके ऊपर हम नाप डालेंगे। तो ये हमारी बॉटम लाइन है, तो बॉटम लाइन को मैं यहाँ से फोल्ड करके रखूंगी क्योंकि जो अपर लाइन है वहां पर हमारे शोल्डर्स Armhole के नाप डालेंगे। शोल्डर का मेजरमेंट आप बॉडी के ऊपर भी नाप सकते हो, मैंने यहाँ पर Chart भी दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपका चेस्ट साइज और उसके आगे देख सकते हो शोल्डर का नाप। जैसा मेरा 36 इंच चेस्ट है और शोल्डर आ रहा है 15 इंच, तो 15 इंच का मैंने बराबर से आधा करके 7.5 इंच पर मार्क किया है। इसमें सिलाई मार्जिन मिलाने की जरूरत नहीं है। अब आता है Armhole का नाप। तो Armhole का नाप का भी मैंने Chart दिया है। जैसे कि 36 इंच मेरा चेस्ट साइज है तो उसके आगे मैंने Armhole लिख दिया है 7 इंच, तो मैंने बराबर से 7 इंच पर मार्क किया है। आप अपने चेस्ट साइज के अनुसार Chart में देखकर Armhole और शोल्डर का नाप डाल सकते हो। चलेंगे लंबाई के नाप। तो ये हमारी चेस्ट लाइन है और चेस्ट लाइन के ऊपर टेप को रखना है और उसके नीचे 3 इंच जाकर टक्स पॉइंट का नाप लगेगा। सभी साइजेस के लिए आपको ऐसे ही नाप डालना है। 7 इंच पर डलेगा चेस्ट लाइन से 7 इंच पर डलेगा वेस्ट लेंथ का नाप यानी कमर की लंबाई का नाप। और फिर टेप को उठाकर कमर की लंबाई का नाप जहां पर डाला है उसके नीचे 7 इंच जाकर स्लिट की लंबाई का नाप डलेगा। जिसमें आप इस तरीके से नाप डाल सकते हो या फिर दूसरा तरीका देखें, चेस्ट लाइन के 3 इंच नीचे टक्स पॉइंट, 7 इंच नीचे वेस्ट लेंथ और 14 इंच नीचे स्लिट लेंथ। इस तरीके से भी आप नाप डाल सकते हो। अब ये जो पॉइंट्स लगाए हैं इनकी लाइंस बना देंगे। अब सबसे पहला नाप डलेगा चेस्ट का। तो चेस्ट की गोलाई कैसे नापनी है देखो, एकदम हमारे अंडर आर्म को टच करते हुए गोलाई में टेप को रखना है। तो मेरा चेस्ट साइज है 36 इंच, उसका चौथा भाग हमने किया 9 इंच आया, उसमें हमें पौना इंच का लूजिंग डालना है। तो मेरा हो गया पौने दस इंच और पौने दस इंच पर मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया। ये हमारी फुल बस्ट की लाइन है। तो फुल बस्ट का नाप वीडियो में दिखाए गए अनुसार आपको लेना है। जैसे कि मेरा फुल बस्ट आ रहा है 38 इंचेस, 38 इंच, उसका चौथा भाग हुआ 9.5 इंच, तो बराबर से 9.5 इंच पर मार्क करना है। उसमें लूजिंग ऐड करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं। यहाँ पर आता है कमर की गोलाई का नाप। जैसे कि मेरी कमर यानी वेस्ट है 32 इंच, उसका चौथा भाग हुआ 8 इंच, उसमें पौना इंच का लूजिंग डालकर पौने नौ इंच पर मार्क किया और उसके बाहर 1 इंच डार्ट का भी एक्स्ट्रा का मार्क किया है। अब ये डार्ट किस केस में लेना होता है, कहाँ पर नहीं लेना होता है, ये हम बाद में देखेंगे, ठीक। अब ये वाली लाइन है हिप की लाइन यानी स्लिट लाइन। तो हिप का नाप हमें कैसे और कहाँ पर लेना है देखो, स्लिट ऊपर की तरफ रहती है, हिप का नाप नीचे की तरफ जाता है। तो हिप राउंड है मेरा 40 इंच, तो यहाँ पर 40 का चौथा भाग करके 10 इंच पर बराबर से मैंने मार्क किया है, उसमें लूजिंग ऐड करने की जरूरत नहीं है।
अब ये जो सारे पॉइंट्स हैं ये हमें जोड़ने हैं, लेकिन जोड़ने कैसे हैं वो देखेंगे। सबसे पहले ये कमर की लाइन है और इसका जो अंदर का पॉइंट है इसे हम देखेंगे और ये बाहर का पॉइंट है डार्ट के साथ, यानी एक इंच डार्ट का पॉइंट लगाया है। तो ये अंदर का पॉइंट और ये पॉइंट हम पहले जोड़ेंगे और देखेंगे कि क्या होता है। अब इस लाइन के ऊपर या फिर लाइन के अंदर की तरफ आपका फुल बस्ट का पॉइंट आ रहा है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है इस लाइन के ऊपर से CUTTING करने की, लेकिन ये पॉइंट तो मेरा लाइन के बाहर जा रहा है, इसका मतलब मेरी कुर्ती फुल बस्ट में टाइट हो सकती है अगर इस लाइन के ऊपर से मैं CUTTING करती हूँ। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर एक इंच का डार्ट लिया है ताकि मुझे फुल बस्ट में कंफर्ट रूम मिल सके और कुर्ती भी फिटिंग में कंफर्टेबल आए। तो यहाँ पर आप इस तरीके से भी शेप दे सकते हो जैसे हम अब तक देते आए हैं, लेकिन कई केसेस में ऐसा होता है कि बस्ट हेवी होने के कारण ऐसे अगर हम CUTTING करते हैं तो भी कुर्ती कंफर्टेबल नहीं लगती है। तो इसीलिए हम ज़्यादातर डार्ट लेते हैं ताकि हमें यहाँ पर फुल बस्ट में कंफर्ट रूम भी मिलती है और फिटिंग भी स्मार्ट लगती है। तो इसीलिए ज़्यादातर कोशिश करें कि डार्ट लेने की वेस्ट में। तो इस केसेस में जैसे कि फुल बस्ट हेवी है तो इस केसेस में आपको डार्ट लेना ही है। तो यहाँ पर डार्ट लेने के कारण कमर में भी अच्छे से फिटिंग बैठेगी और फुल बस्ट में भी अच्छे से फिटिंग आएगी। तो यहाँ पर मैं डार्ट लेने जा रही हूँ। तो यहाँ पर मैं देखो डार्ट का पॉइंट और चेस्ट का पॉइंट अगर जोड़ती हूँ तो मेरा फुल बस्ट का पॉइंट लाइन के अंदर जा रहा है, मतलब मुझे एकदम कंफर्टेबल ये कुर्ती बैठेगी। अब ये अंदर की लाइन में मिटा देती हूँ। अब यहाँ पर हिप का जो पॉइंट है उसे भी हम जोड़ देंगे वेस्ट के पॉइंट को। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर जोड़ दिया। अब हम डार्ट का मार्किंग करेंगे। तो ये हमारी वेस्ट लाइन है, जितनी भी आपकी कमर है, मेरी बत्तीस इंच है, उसका आठवां भाग होता है चार इंच, तो मैंने चार इंच पर डार्ट के लिए पॉइंट लगाया है। और इस डार्ट की जो लंबाई है वो वेस्ट लाइन के ऊपर साढ़े तीन इंच रहेगी और वेस्ट लाइन के नीचे साढ़े तीन इंच रहेगी। तो ये सभी साइजेस में आप इसी तरीके से नाप डाल सकते हो। तो ये ऊपर की तरफ साढ़े तीन इंच लिया, नीचे की तरफ भी साढ़े तीन इंच लिया। नीचे की तरफ आप चाहो तो थोड़ा सा एक इंच एक्स्ट्रा भी ले सकते हो। अब डार्ट के लिए हमने एक इंच छोड़ा था तो एक इंच यहाँ पर मैंने डार्ट ले लिया है। ये डार्ट का मार्किंग जो है वो फ्रंट और बैक में दोनों तरफ सेम रहेगा। कई लोगों को टमी होता है यानी ज्यादा पेट रहता है, तो ऐसे में आपको फ्रंट की तरफ डार्ट नहीं लेना है, बस बैक की तरफ आप डार्ट लीजिएगा और फ्रंट की तरफ मार्जिन तो आपको छोड़ना है डार्ट का, लेकिन डार्ट नहीं लेना है। अब हम करेंगे Armhole का मार्किंग। तो यहाँ से यहाँ तक कितना है आपका उसका सेंटर करिएगा, टेप को बीच में फोल्ड करके, और यहाँ पर सेंटर पॉइंट लगा दीजिएगा। ये होगा हमारा अक्रॉस बैक।
अब ये जो पॉइंट है ना, इस पॉइंट के ऊपर से हम इस तरह से शेप देते थे, लेकिन आज से हम ये जो शेप है ये थोड़ा सा अंदर की तरफ से देंगे। तो यहाँ पर हम इसको क्वार्टर इंच, यानी ये जो सेंटर पॉइंट है यहाँ से क्वार्टर इंच या उससे भी थोड़ा सा कम एक पॉइंट लगा देंगे। क्वार्टर इंच से भी थोड़ा एक पॉइंट अंदर आ जाएगी तो भी चलेगा। इस तरह से मैंने ये पॉइंट लगा दिया और अब हम शेप देंगे। इससे हमारी Armhole की गोलाई बहुत सुंदर आती है और ये मैं आपको बाद में दिखा भी दूंगी कि ये कैसे गोलाई आती है। तो पहले मैंने नीचे के पॉइंट्स जोड़ दिए, अब मैं ऊपर के पॉइंट्स जोड़ूंगी इस तरीके से। तो इस तरीके से ही आपको शेप देना है, बहुत अच्छे से इसकी गोलाई आती है और पहनने के बाद बहुत ही स्मार्ट लुक दिखता है। यहाँ पर गले की चौड़ाई टेम्पररी मैंने सवा तीन इंच रखी है और इस लाइन के ऊपर हम पॉइंट सेवन फाइव इंच जाएंगे, यानी पौना इंच। तो heavy size है तो एक इंच ऊपर जाना है, स्मॉल साइज है तो आधा इंच ऊपर जाना है। यहाँ पर हमारा नॉर्मल साइज है तो पॉइंट सेवन फाइव इंच रखा है और इस तरीके से लाइन बना दी। अब यहाँ से यहाँ मैं इसको जोड़ दूंगी, ये हमारा शोल्डर स्लोप होगा। पीछे की गले की लंबाई कहाँ तक डालेंगे, तो ये जो हमारा Armhole है इसका सेंटर पॉइंट यहाँ पर है, यहाँ तक हम पीछे की गले की लंबाई लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से लाइन बना दी है। अब लंबाई तो हमारी ये बिल्कुल फिक्स रहेगी, लेकिन गले का जो शेप मैं दे रही हूँ वो फिक्स नहीं है। इसमें चेंजेस क्या होंगे ये आपको आगे देखने को मिलेगा। तो बस तब तक के लिए मैं यहाँ पर इस तरह से शेप दे रही हूँ। अब ये हमारा बैक Armhole है, ठीक। अब इस पॉइंट के, ये इस पॉइंट के अंदर एक इंच आना है फ्रंट Armhole के लिए, तो एक इंच अंदर मैंने मार्क किया है। इस पॉइंट से भी एक इंच अंदर आएंगे, देखिए ये पॉइंट से एक इंच अंदर आएंगे और यहाँ पर भी एक पॉइंट देंगे और बस हो गया। Armhole कर्व लेंगे और पहले नीचे की तरफ से शेप देंगे जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हो, और फिर ऊपर का जो हिस्सा है वो भी शेप दे देंगे। तो यहाँ पर आपने नोटिस किया होगा फ्रंट का जो Armhole है वो हमने एक इंच अंदर क्यों लिया है, क्योंकि फ्रंट का जो नेक होता है वो डीप रहता है और जब ये नेक डीप रहता है तो फ्रंट की जो शोल्डर पट्टी है वो बाहर की तरफ जाती है और यहाँ पर सलवट आती है। यहाँ पर एक सलवट से आ जाती है, कपड़ा इकट्ठा होता है क्योंकि कपड़ा एक्स्ट्रा हो जाता है। तो ऐसे में अगर हम एक इंच अंदर की तरफ से लेते हैं तो यहाँ पर बिल्कुल भी सलवट नहीं आती और हमारी कुर्ती का लुक भी स्मार्ट दिखता है।
बैक साइड का Armhole कर्व नापेंगे। तो जिस तरीके से वीडियो में दिखा है वैसे टेप को पकड़ते हुए नापे तो ये पौने नौ इंच आ रहा है। अब हमें उतना ही फ्रंट के लिए भी लेना है और अब हम फ्रंट का भी नापेंगे। तो यहाँ पर मैंने फ्रंट का नापना शुरू किया है। जहाँ पर ये पौने नौ इंच आएगा वहाँ पर मैं इसको मार्किंग कर दूंगी। बैक का आया था हमारा पौने नौ इंच, तो यहाँ पर भी जहाँ पर पौने नौ इंच आ रहा है वहाँ पर मैंने मार्क कर दिया और यहाँ से हम फ्रंट के लिए लाइन बनाएंगे। फ्रंट की Armhole का जो पॉइंट है वो बैक के Armhole के पॉइंट के नीचे आया है पौना इंच, मतलब पॉइंट सेवन फाइव इंच नीचे आया है, तो आपका एक इंच भी आ सकता है। तो यहाँ पर ये बैक की जितनी शोल्डर पट्टी है उतनी हमें फ्रंट के लिए रखनी है। तो जो शोल्डर लाइन है, मतलब ये वाली लाइन, उस लाइन को टच करते हुए हमें रखना है और वहां पर पॉइंट देना है। अब यहाँ पर गले की चौड़ाई फ्रंट की कम आ रही है, लेकिन वो हमें नहीं देखना, बस हमें दोनों शोल्डर पट्टी जो है बैक और फ्रंट दोनों सेम रखनी है। अब यहाँ से हम आगे का गला रखेंगे सात इंच, तो मैं यहाँ पर सात इंच पर मार्क करने जा रही हूँ फ्रंट के लिए। अब भले ही गले की चौड़ाई ऊपर की तरफ कम है, लेकिन नीचे की तरफ हम तीन इंच सभी साइजेस में लेंगे। चाहो तो हेवी साइजेस में नीचे की तरफ गले की चौड़ाई साढ़े तीन इंच या सवा तीन इंच भी रख सकते हो। अब यहाँ पर मैं 1.25 इंचेस मतलब सवा सवा इंच का मार्जिन ले रही हूँ और यहाँ पर जोड़ रही हूँ। आप चाहो तो डेढ़ इंच भी रख सकते हो। तो यहाँ तक हमारे कुर्ती का CUTTING हो गया। अब मैं इसे नीचे की तरफ खोल दूंगी और ये पॉइंट इस कोने तक तिरछे में जोड़ दूंगी इस तरीके से, और बस अब हम इसका CUTTING करेंगे। तो फ्रंट और बैक दोनों का एक साथ हमने मार्किंग किया है और CUTTING बस मैं यही तक करूंगी। और फिर यहाँ पर मैं स्लिट लाइन का जो मार्क है वहाँ पर नॉच लगा दूंगी और वेस्ट लाइन के ऊपर भी नॉच लगा दिया। अब ये जो शेप है बाहर की तरफ का, यहाँ से हम CUTTING करेंगे और ऊपर की शोल्डर लाइन की तरफ से CUTTING करेंगे। तो ये हमारी बैक का Armhole का शेप है जो बाहर की तरफ से है, वहां से हमने CUTTING किया। उसके बाद बैक की शोल्डर लाइन जो ऊपर की तरफ है वहां से CUTTING करेंगे। बस गले का CUTTING अभी नहीं करना। तो ये हो गया। अब हम यहाँ पर एक नॉच लगाएंगे इस तरीके से। ट्रेसिंग व्हील की मदद से ये गले का मार्किंग और डार्ट का मार्किंग मैं कर दूंगी इस तरीके से। इसे थोड़ा सा प्रेस करते हैं तो नीचे की त-, नीचे की तरफ इसके निशान बन जाते हैं, क्योंकि इसमें छोटे-छोटे होल बन जाते हैं, बहुत ही माइनर होल होते हैं ये, जो नीचे की तरफ शो होते हैं और उसके ऊपर से हम चौक की मदद से निशान को डार्क कर सकते हैं।
अब इसे मैं खोल दूंगी और अंदर का जो ये पैटर्न होगा ये हमारा बैक का रहेगा। तो यहाँ पर गले का शेप आ गया है, इसे बस मैं हल्का सा डार्क कर देती हूँ और डार्ट के निशान मैं बाद में बना दूंगी, तब तक मैं इसको साइड में रख देती हूँ। अब ये जो फ्रंट पैटर्न है इसे मैंने फिर से फोल्ड किया क्योंकि हमें यहाँ पर Armhole और शोल्डर लाइन का कटिंग करना है। गले का कटिंग हम अभी नहीं करेंगे, ठीक। तो बस मैं Armhole जो अंदर की तरफ से शेप है वो कट कर दिया, शोल्डर लाइन की तरफ से कट किया, बस इतना है। अब देखो गले का कटिंग हमें अभी नहीं करना है और ये क्यों नहीं करना है ये भी मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो तब तक के लिए जो डार्ट का निशान बनाया है ट्रेसिंग व्हील की मदद से, बस उसको मैं डार्क कर देती हूँ। तो फ्रंट और बैक दोनों तरफ सेम निशान रहेंगे डार्ट के, तो फ्रंट को साइड में रखती हूँ और बैक को लूँगी और इसे मैं खोल देती हूँ। और उल्टी साइड में यहाँ पर गले के निशान बन चुके हैं ट्रेसिंग व्हील की मदद से, बस उसको डार्क कर दिया और डार्ट के निशान भी बन गए हैं, उसको भी मैं डार्क कर देती हूँ। फ्रंट बैक दोनों कटिंग हो चुके हैं। अब स्लीव्स कटिंग, तो जो साइड में कपड़ा बचा हुआ था वो मैंने ले लिया है। अब जैसे मैंने बताया था इसका खिंचाव चौड़ाई में होता है, तो इसे मैंने चौड़ाई में फोल्ड किया। सबसे पहले स्लीव्स की लंबाई कटिंग करके लेंगे। तो स्लीव्स की जो तैयार लंबाई है मेरी वो 16 इंच है, 2 इंच मैं एक्स्ट्रा लूँगी, तो 18 इंच पर मैंने मार्क किया और यहाँ से मैं इसको कट कर दूंगी। 1.5 इंच नीचे की तरफ फोल्ड में जाएगा और आधा इंच ऊपर की तरफ सिलाई में जाएगा। की तरफ खुली साइड है और मेरी तरफ बंद वाली साइड। नीचे की तरफ आप मोरी का मार्किंग कर दीजिएगा, मैंने 5 इंच पर किया है, थोड़ा सा लूज ही रखेंगे। और यहाँ पर कैप हाइट निकालेंगे, तो आपका जितना भी चेस्ट साइज है उसका आठवां भाग करें। जैसे मेरा 36 है तो आठवां भाग हुआ 4.5 इंच। उसके बाद Armhole राउंड हमारा आया था 8.75 इंच, तो तिरछे में 8.75 इंच इस तरह से रखना है और जहाँ पर लाइन को टेप टच होता है वहां पर मार्क कर दीजिएगा। तो ये 8.75 इंच तिरछा लिया। उसके बाद पौना इंच यहाँ से सीधा लेंगे और मार्क करेंगे। अब उस मार्क से आगे की मार्क तक टेप को रखेंगे तिरछे में और बीच में फोल्ड करेंगे क्योंकि हमें सेंटर मार्क करना है। और यहाँ पर एक इस तरह से मार्क कर देंगे। अब उस मार्क के टेप के ऊपर आधा इंच हम एक दूसरा मार्क करेंगे और टेप और उस मार्क के सेंटर में और एक मार्क करेंगे, ठीक। तो ये इस तरह से पूरा मार्किंग हो गया है। अब हम लेंगे हमारा Armhole कर्व और इसे हम इन दो पॉइंट्स के ऊपर रखेंगे। बस ये दो पॉइंट्स यहाँ पर मैच करने हैं, बाकी आपको कुछ नहीं देखना। दो पॉइंट्स को मैच करते हुए मैंने इसको रख दिया है, जैसे आप देख पा रहे हो। और यहाँ पर बस गोलाई देनी है, तो जो सबसे ऊपर का मार्क है उसके ऊपर रखा है मैंने और गोलाई दे दी। अब यहाँ पर उंगली को रखेंगे और आगे की तरफ इस पॉइंट की तरफ इसको सरकाएंगे, ये देखिए। तो ये अंदर का यानी फ्रंट का शेप रहेगा जो हम अब दे रहे हैं।
तो ये दो गोलाइयाँ यहाँ पर निकल चुकी हैं, फ्रंट की भी और बैक की भी। अब बस यहाँ से इसको इस तरह से जोड़ दे और इसको भी इस तरह से जोड़ दे। तो देखिए हमारा फ्रंट और बैक दोनों का शेप एकदम परफेक्टली आ गया है। ठीक, तो स्लीव्स CUTTING के बारे में और डिटेल में अगर आपको जानना है तो हमारा स्लीव्स CUTTING के ऊपर सेपरेट वीडियो बना है, वो ज़रूर देखें। अब मैं यहाँ पर आपको ये पूरा राउंड नाप के दिखा रही हूँ, जो कि हमारा पूरा Armhole राउंड आया था पौने नौ इंच यानी एट पॉइंट सेवन फाइव इंचेस। तो ये नाइन इंचेस है, तो क्वार्टर इंच या आधा इंच ज़्यादा आए तो भी चलेगा, लेकिन कम नहीं आना चाहिए। अब मैं इसको यहाँ से जोड़ दूंगी और बाहर की तरफ मार्जिन उतना ही रखना है जितना कुर्ती में रखा था, वन पॉइंट टू फाइव इंचेस। अब मैं इसको कट कर दूंगी। यहाँ पर एक सेंटर नॉच लगाना ना भूलना। अब इसको खोल देंगे और ये जो अंदर की साइड से शेप दिया है वो कट कर देंगे, क्योंकि ये फ्रंट की तरफ होता है। तो बस स्लीव्स CUTTING हमारे हो चुके हैं दोनों, ये फ्रंट रहेगा और ये बैक साइड रहेगा। तो इसको मैं साइड में रख रही हूँ। अब मैंने फ्रंट और बैक दोनों पैटर्न्स लिए हैं। अब यहाँ पर चेंजेस क्या करने हैं देखो, गले की ओर और Armhole की ओर। तो Armhole जैसे मैंने आपको बताया था वैसे ही अगर आप CUTTING करते हो तो यहाँ पर देखिए Armhole की तरफ बहुत ही सुंदर फ्लो में शेप आ रहा है। यहाँ पर कई बार ऐसा होता है कि कोना निकलता है, यहाँ पर ऐसा वी शेप बनता है, तो वो कोना नहीं निकलना चाहिए। अगर आता भी है तो आप उसको कट कर दें, लेकिन हमारा नहीं निकला है क्योंकि जैसा मैंने बताया है वैसे मेजरमेंट के अनुसार आपको Armhole cutting करना है। लेकिन गले के और आप देख पा रहे हो वी शेप आ रहा है। अगर ऐसा वी शेप आता है तो गला उठ खड़ा रहता है। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, बैक गले में हम चेंजेस करेंगे, फ्रंट में नहीं करेंगे। तो जो फ्रंट का लाइन है उसके और मैंने स्केल को रखकर आगे की तरफ लाइन खींच दी ताकि ये फ्लो में आए और बैक को शेप दे दिया। लेकिन हुआ क्या है, बैक का गला कम चौड़ा दिख रहा है और ये शेप कुछ अच्छा नहीं लग रहा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो चौड़ाई है वो कम कर देंगे। इससे हमारे कुर्ती में कोई फर्क नहीं पड़ता, ना ही गला चौड़ा दिखता है। तो यहाँ पर देखो दोनों फ्रंट और बैक दोनों इस स्केल के ऊपर आने चाहिए, इस तरह से रखना है और लाइन बनानी है। ठीक है, तो गले की चौड़ाई थोड़ी बढ़ रही है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर एक लाइन में इन दोनों को ले लिया है और बस हो गया। बहुत सुंदर ये गला बैठता है। यहाँ पर वी शेप भी नहीं निकलेगा और एकदम सीधा गला आया है। दोनों गले सीधे होने चाहिए। और अब हम यहाँ से बैक का CUTTING और यहाँ से फ्रंट गले का CUTTING करेंगे। ठीक, तो इस तरीके से बस आपको चेंजेस करने हैं, तो फिर आपकी कुर्ती एकदम परफेक्ट बैठेगी।
अब ये जो फ्रंट का गला है और बैक का गला है, ये हम फ्यूजिंग पेपर के ऊपर CUTTING करेंगे। तो मैंने फ्यूजिंग पेपर लिया है, इसको फोल्ड करके ले लिया। चमकीली साइड अंदर की तरफ रहनी है और इसको इस तरह से रखकर गले का शेप इसके ऊपर निकाल दिया। अब मैं इसको डार्क कर देती हूँ। इसके बाहर हम आउटलाइन भी करेंगे। तो यहाँ पर ये बहुत ही सिंपल और शॉर्ट तरीका है जो कि जल्दी बन जाता है गला। आप चाहो तो अलग से फ्यूजिंग पेपर के ऊपर गला बना सकते हो, लेकिन जो शेप हमने कुर्ती के ऊपर दिया है वैसा ही शेप आपका फ्यूजिंग पेपर के ऊपर आना चाहिए। तो दोनों शेप मैंने फ्यूजिंग पेपर के ऊपर निकाल दिए हैं, फ्रंट और बैक के। अब यहाँ पर CUTTING करते समय ऊपर की तरफ ये आड़ी पट्टी रखी है मैंने। सेम बैक में भी मुझे रखनी थी, लेकिन मैं बस कट कर दी, लेकिन कोई बात नहीं। जैसे फ्रंट में मैंने ऊपर की तरफ पट्टी रखी है वैसे ही आपको बैक की तरफ रखनी है। अब ये दोनों फ्यूजिंग पेपर को हम दूसरे कपड़े के ऊपर लेकर इसको पैच तैयार करके लेंगे और ये पैच मैं गले के ऊपर जोड़ दूंगी, फ्रंट और बैक। तो देखिए फ्रंट की तरफ भी ये पैच मैंने लगा दिया है और इसको मैं बीच का हिस्सा कट कर दूंगी। ये मैंने कट कर दिया और यहाँ पर हम हमेशा की तरह कट्स देंगे छोटे-छोटे। तो ये बेसिक चीज़ें थी, इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा फास्ट लिया है। अब बैक का भी मैंने गला जोड़ दिया है। अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगी। तो यहाँ पर इस तरीके से आप शोल्डर्स को जोड़ सकते हो फ्रंट और बैक का। जब दोनों गले जोड़कर तैयार हो तो इस तरीके से आपको गले शोल्डर्स जोड़ कर लेने हैं। तो यहाँ पर मैं शोल्डर्स की सिलाई लगा कर लूँगी। शोल्डर्स की सिलाई मैंने लगा दी है और अब हम इसको खोल देंगे और खोलने के बाद दोनों साइड के गले अंदर की तरफ यानी उल्टी साइड में फोल्ड कर देंगे। अब इस गले के ऊपर आप चाहो तो सिलाई भी लगा सकते हो या फिर उल्टी साइड में तुरपाई कर सकते हो। तो एक तो सिलाई लगाओ या फिर उल्टी साइड से तुरपाई करो, जो आपकी मर्जी। तो अब गले तो रेडी हो चुके हैं, अब स्लीव्स जोड़ेंगे। तो स्लीव्स मैंने ले लिए हैं। यहाँ पर जो अंदर की साइड से शेप है वो फ्रंट को लगेगा। तो पहले आप यहाँ पर एक सेंटर नॉच लगा दें, हमने पहले से ही लगाया था। अब यहाँ पर ये सेंटर नॉच और शोल्डर की सिलाई, ठीक है, ये दोनों बराबर से मैच होने चाहिए। जैसे कि आपके मन में डाउट रहा होगा कि आगे का Armhole हमने पौना इंच नीचे लिया था तो फिर स्लीव्स कैसे जोड़े। तो स्लीव्स को आपको बिल्कुल सेंटर से जोड़ना है, मतलब जहाँ पर शोल्डर की सिलाई होती है वहाँ से आप शुरू कीजिएगा सिलाई, एक किनारे तक लेके जाइएगा, फिर बचा हुआ आधा हिस्सा जोड़िएगा। तो मैंने स्लीव्स जोड़ दिए हैं दोनों तरफ के। अब हम इसकी फिटिंग करेंगे और हाँ, डार्ट भी मैंने ले लिए, ठीक। अब फिटिंग के लिए मैं इसको यहाँ पर फोल्ड करूँगी।
और इसे एकदम एक दूसरे के ऊपर बराबर से रखना है। बराबर से मेरा मतलब है कि ये देखिए, यहाँ पर मैंने एकदम एक दूसरे के ऊपर मिला के रखा है और Armhole की सिलाई, दोनों Armhole की सिलाई फ्रंट और बैक की बिल्कुल एक दूसरे के ऊपर होनी चाहिए। इस तरह से आपको रखना है। और फिर यहाँ पर जितना मार्जिन आपने छोड़ा है 1.25 इंचेस का, उतना पकड़ते हुए फिटिंग सिलाई लगानी है। और नॉचेस भी मैंने मिला दिए हैं जैसे आप देख पा रहे हो। बस यहाँ से मैं इसको हिप लाइन तक यानी स्लिट लाइन तक सिलाई लगाऊंगी, उसके नीचे स्लिट्स जुड़ जाएंगे। तो अब मैं और एक चीज़ आपको दिखाना चाहती हूँ शोल्डर्स की तरफ। तो फिटिंग तो हम कर देंगे और यहाँ पर शोल्डर्स की तरफ देखिएगा, ये जो शोल्डर की सिलाई है ये फ्रंट की तरफ आती है, ठीक है, क्योंकि फ्रंट का हम Armhole हमने पौना इंच कम लिया था तो बैक आगे की तरफ आता है, ये आप देख पा रहे हो। अब भले ही यहाँ पर बैक आगे की तरफ दिख रहा है, लेकिन मैं आपको पहनने के बाद भी दिखाऊंगी ये कैसा होगा। अब देखिए फिटिंग मैंने कर दी, स्लिट्स भी जोड़ दिए, कुर्ती का गला आप देख सकते हो कितना सुंदर बैठा है, बहुत ही फिटिंग में, कहीं भी कोई आपको सिलवट नजर नहीं आ रही, खासकर फ्रंट में सिलवट पड़ती है वो नहीं नजर आ रही, एकदम परफेक्ट बैठा है। बैक की तरफ भी आप गला देख पा रहे हो, बिल्कुल एकदम चिपक के आया है। तो इस तरीके से अगर गला बैठता है तो बहुत स्मार्ट लुक मिलता है और अच्छा भी लगता है। बैक की तरफ भी आपको कोई सलवट नजर नहीं आएगी और स्लीव्स भी अच्छे बैठे हैं। अब मैं शोल्डर्स की तरफ आपको दिखाती हूँ। तो जैसे कि फिटिंग करते टाइम शोल्डर्स हमारे आगे की तरफ दिख रहे थे, लेकिन जब आप पहनते हो तो देखिए बराबर से कंधों के बीचों बीच ये शोल्डर की सिलाई आपको नजर आ रही है, ठीक है। तो ये हमारे कंधों के बीचों बीच ये शोल्डर की सिलाई आपको नजर आ रही है, लेकिन फिटिंग करते टाइम हमें लग रहा था कि बैक आगे की तरफ आ रहा है, तो बैक जो होता है हमारा चढ़ा हुआ रहता है, भले ही हमने बैक चढ़ाकर काटा हो, यहाँ पर आते ही पहनते ही बिल्कुल बराबर से बैठ जाता है। तो कैसा लगा ये आज का कुर्ती का CUTTING और स्टिचिंग, मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, और हाँ इसे ट्राई भी ज़रूर करना। इस तरीके से kurti cutting करोगे तो बिल्कुल आप टीवी सीरियल्स में जैसे देख पा रहे हो वैसी फिटिंग आती है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना, और कोई डाउट्स है तो मुझे कमेंट करके नीचे ज़रूर पूछना। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, धन्यवाद।